Yes, we are live now. Hello everyone, कैसे हैं आप सभी लोग? आपके अपने YouTube channel Active Academy की ऑनलाइन दुनिया में आपका हार्दिक स्वागत है, अभिनंदन है। हम चल रहे थे साइंस की क्लासेज में और ये साइंस की क्लासेज भी एकदम से आपको बूस्ट करने वाली हैं। सो बिना टाइम वेस्ट किए हुए आज की जो हमारी क्लास है यानी पाचन तंत्र, Digestive System, उसको हम पढ़ेंगे और इस क्लास से बाहर आपको सिंगल क्वेश्चन नहीं जाने वाला है। सो लास्ट तक बने रहेंगे हमारे साथ। तो बिना टाइम वेस्ट किए हम करते हैं क्वेश्चन स्टार्ट। पाचन तंत्र यानी Digestive System. फर्स्ट जो हमारा क्वेश्चन आता है, मनुष्य के आहार नाल की औसतन लंबाई जो है, औसतन लंबाई है वो क्या होगी? तो मनुष्य के आहार नाल की जो लंबाई होती है वो होती है 8 से 10 मीटर तक। अब आहार नाल में हम कहाँ से कहाँ तक का हिस्सा शामिल करते हैं? हम यहाँ में इसमें हम लेते हैं मुख से, मुख से और गुदा तक, यानी एनस तक का जो हिस्सा रहता है हमारा, मुख से और एनस तक, यानी माउथ टू एनस जो हिस्सा होता है वो हमारा आहार नाल है। ये आपको पिक्चर दिख रहा होगा, यस ये आपको पिक्चर दिख रहा होगा और इसमें आपको ये दिख रहा होगा ये मुख से स्टार्ट हो रही है आहार नाल और इसमें स्टार्ट हो रही है और कहाँ तक है, ये ऑल ओवर है हमारी, इसमें ऑल ओवर है, ये कहाँ तक है, एनस तक है। तो यानी इसके अंदर कौन कौन से पार्ट आते हैं, इसमें मुख आ रहा है, मुख के बाद इसमें आ रहा है स्टोमक, स्टोमक के बाद ये स्मॉल इंटेस्टाइन आ रही है, पूरी स्मॉल इंटेस्टाइन के बाद ये जाके काउंट हो जाती है लार्ज इंटेस्टाइन में, और लार्ज इंटेस्टाइन जैसे ये काउंट होती है लार्ज इंटेस्टाइन में, लार्ज इंटेस्टाइन तक स्मॉल इंटेस्टाइन में मोस्टली फूड होता है वो क्या हो चुका होता है, digestive हो चुका होता है। और उसके बाद लार्ज इंटेस्टाइन के अंदर वाटर वगैरह एब्जॉर्ब किया जाता है और उसके बाद जो भी वेस्ट प्रोडक्ट होते हैं उसको एनस के थ्रू बाहर कर दिया जाता है। तो इसमें हमें एक एक इसमें पार्ट को हम देख सकते हैं। ये जो होती है ये कर्णमूल लार ग्रंथि हमारी, यहाँ पे भी हमारे को लार ग्रंथि दिख रही होगी इस पिक्चर में। और ये जो ओसोफेगस है, ये वाली जो है वो ओसोफेगस होती है हमारी ग्रास नली। यहाँ पे डाइजेशन नहीं होता है, लार के अंदर डाइजेशन जरूर होता है क्योंकि वहां पे दो एंजाइम पाए जाते हैं। उसके बाद स्टोमक होता है, स्टोमक में भी डाइजेशन होता है। यहाँ पे मीडियम जो रहता है वो एसिडिक मीडियम रहता है। स्मॉल इंटेस्टाइन जो आती है, स्मॉल इंटेस्टाइन में जो मीडियम होता है वो बेसिक मीडियम हो जाता है, यानी क्षारीय माध्यम हो जाएगा खाने का। और यहाँ पर भी फूड को डाइजेस्ट कर लिया जाता है, मोस्टली डाइजेस्ट हो चुका होता है फूड को, उनको विलाइज के थ्रू इसको एब्जॉर्ब भी कर लिया जाता है, यानी कि अवशोषित भी कर लिया जाता है। और उसके बाद फूड को भेज दिया जाएगा लार्ज इंटेस्टाइन में। लार्ज इंटेस्टाइन में वहां पे जल और जो खनिज लवण होते हैं उनका अवशोषण कर लिया जाएगा, उसके बाद भेज दिया जाता है इसको एनस में। तो ये तो एक हमने समरी इसकी देखी है। अब एक एक करके हम इसको पढ़ेंगे क्वेश्चन बाय क्वेश्चन। तो फर्स्ट हमारा जो क्वेश्चन इसमें फिर से आता है, आहार नाल का पहला भाग क्या कहलाता है? तो आहार नाल का जो पहला भाग आता है वो कहलाता है मुख गुहा। मुख गुहा के अंदर, मुख ओनली मैं छोटे वाले पार्ट के बात नहीं करूँ जो सर हमारा ओपन होता है वही मुख है क्या, नहीं, मुख गुहा में हमारे पूरा आता है जिसके अंदर हमारे दांत आते हैं, हमारी लार ग्रंथि आती है, हमारी टंग आती है, वो जो कंप्लीट हिस्सा है ना वो मुख गुहा का है, बकल कैविटी। इसमें जीभ दांत होते हैं। मुख गुहा से किसका पाचन प्रारंभ होता है? एक्चुअल में जो डाइजेशन होता है, हमारा पाचन होता है, वो मुंह से ही प्रारंभ हो जाता है, मुख गुहा से ही प्रारंभ हो जाता है। और ये पाचन होता है किसका? कार्बोहाइड्रेट का पाचन होता है। किसका पाचन होता है दोस्तों? कार्बोहाइड्रेट का पाचन स्टार्ट हो जाता है यहाँ से। अब क्वेश्चन है रहा है, जीभ के ऊपर, जीभ के ऊपरी सतह पर कई छोटे छोटे अंकुर होते हैं जिन्हें क्या कहते हैं? तो जीभ के ऊपर जो छोटे छोटे अंकुर होते हैं ना वो कहलाते हैं दोस्तों स्वाद कलिकाएं, टेस्ट बड कहलाती हैं। क्या कहलाती हैं? टेस्ट बड कहलाती हैं। ये चार हिस्सों में होती हैं। आप कौन कौन से? जीभ के जो अग्रभाग होता है, सबसे पहले जो जीभ का अग्रभाग होता है, जो जीभ का जो अग्रभाग होती है ये मीठे का स्वाद देती है हमें। किसका स्वाद देती है? मीठे का स्वाद देती हैं, ठीक है, ये मीठे का स्वाद देती हैं। और उसके बाद आता है जीभ के, जीभ के पश्च भाग से, पश्च भाग जो होता है जीभ का, यहां से आता है कड़वेपन का स्वाद, कड़वेपन का स्वाद आता है। किसका स्वाद आता है? कड़वेपन का स्वाद आता है। ओके, फिर आता है जीभ के बगल के भाग, बगल के भाग जो होते हैं, तो जीभ के ये जो भाग होते हैं बगल वाले भाग, ये जो होते हैं ये खट्टेपन का स्वाद देते हैं। किसका स्वाद देते हैं दोस्तों? खट्टेपन का स्वाद देते हैं। और जीभ के अग्रभाग व किनारे के भाग से नमकीन का स्वाद आता है। अग्रभाग और किनारे के जो भाग होते हैं यहां से आता है नमकीन का स्वाद। तो जीभ पे चार प्रकार की स्वाद अंकुर जो होते हैं, स्वाद कलिकाएं होती हैं, उपस्थित होते हैं। वो चार प्रकार के जो स्वाद होते हैं, कड़वापन, खट्टापन, नमकीन या मीठा, चारों का स्वाद देती हैं। अब देखते हैं अगली स्लाइड में। अगली स्लाइड कहती है कि मुख गुहा का, मुख गुहा का, मुख गुहा का पिछला भाग क्या कहलाता है? तो मुख गुहा का जो पिछला भाग है वो ग्रसनी कहलाता है। पिछला भाग क्या कहलाएगा? ग्रसनी। बिल्कुल मैं आपको एक बार फिर से बताना चाहूंगा, इसमें वहीं पे आरंभ स्टार्ट वाली पिक्चर पे ले जाके, मुख गुहा का ये वाला भाग जो था ये तो आपका बकल कैविटी हो गया था। ग्रसनी कहाँ पे आता है आपका? जैसे ये जीभ इससे साथ कनेक्टेड होती है, उसका जो अंतिम भाग होता है, अंतिम भाग जिससे हम भोजन को गिटकते हैं, हम ये कहें निगलते हैं, तो वो वाला भाग क्या होता है हमारा? ग्रसनी वाला हिस्सा होता है।
सो, अगला है ग्रसनी में कौन से दो द्वार होते हैं? ग्रसनी के अंदर दो द्वार होते हैं। कौन कौन से द्वार होते हैं? ग्रसनी में एक तो होता है निगल द्वार। कौन सा होता है? निगल द्वार यानी गलट जिसको बोलते हैं। एक होता है कंठ द्वार जिसको ग्लोटिस कहा जाता है। माय फ्रेंड, जो निगल द्वार होता है ये तो ओपन होता है आपके पाचन तंत्र में। किसमें? पाचन तंत्र में। और जो ग्लोटिस होता है यानी कंठ द्वार होता है वो ओपन होता है जाके आपके श्वसन तंत्र में। कई बार क्या होता है कि हम खाते खाते बातें करते रहते हैं तो उसमें हमारा जो खाना है बाय मिस्टेकली पाचन तंत्र में ना जाके कुछ हिस्सा या कुछ जो टुकड़े थे छोटे किसमें चले जाते हैं? श्वसन तंत्र में। तो इससे मृत्यु तक हो सकती है और हमें जो खांसी वगैरह है ना वो आने लग जाती है। अगर खाना रिवर्स हो जाता है तो बहुत ही अच्छी बात होती है, अदरवाइज एक्सीडेंटली ऐसे मृत्यु तक हो सकती है, डेथ तक, डेथ होने का भी कारण बनता है। इसमें समझते हैं निगल द्वार जो है आहार नाल के अगले भाग अर्थात ग्रास नली में खुलेगा, पाचन तंत्र में जाएगा। कंठ द्वार जो होता है श्वास नली यानी ट्रेशिया में खुलेगा। That's clear. So next आता है कंठ द्वार के आगे एक पट्टी जैसी रचना होती है। आप चेक करेंगे कंठ द्वार जो होता है वहां पे एक क्या होती है, पट्टी जैसी संरचना होती है और वो कहलाती है एपिग्लोटिस। क्या कहलाती है? एपिग्लोटिस। माय फ्रेंड, एपिग्लोटिस क्या काम करती है? एपिग्लोटिस आपके भोजन जब करते हैं तो खाने को श्वास नली में जाने से रोकती है। किसमें जाने से रोकती है? श्वास नली में जाने से रोकती है, कवर कर देती श्वास नली को। नेक्स्ट आती है भोजन निगल द्वार के द्वारा कहां पहुंचता है? तो भोजन जब निगल द्वार से जाएगा तो कहां पहुंचेगा? ग्रास नली में। इस नली में किसी भी प्रकार की पाचन क्रिया नहीं होती है। ग्रास नली जो होती है उसमें किसी भी प्रकार का पाचन नहीं होता है, ओसोफेगस जिसको कहते हैं, किसी भी प्रकार का डाइजेशन उसमें नहीं पाया जाता है। क्योंकि क्योंकि वहां पे कोई digestive जूस नहीं होते हैं। अगला आता है ग्रास नली से भोजन कहां पहुंचेगा? ग्रास नली एक माध्यम होता है मुख गुहा को आमाशय से जोड़ने का। तो जैसे मुख के बाद जो अगला पार्ट आता है वो आता है ग्रास नली, और ग्रास नली भोजन को कहां पहुंचा देगी? आमाशय में। ग्रास नली से जो भोजन पहुंचता है वो क्रमानुकुंचन गति कहलाती है उसकी। कौन सी गति कहलाती है? क्रमानुकुंचन गति कहलाती है। ठीक है, ये आता हमारा आमाशय यानी स्टोमक। इसके आपको तीन पार्ट दिख रहे होंगे। एक तो पार्ट होता है इसका फुंडिक, फंडस जिसको बोल रहे हैं, कार्डिया जो होती है ये अंतिम भाग होती है किसका? ओसोफेगस का। उसके बाद फंडस स्टार्ट हो जाता है। उसके बाद आता है बीच वाला भाग जो होता है वो पाइलोरिक कहलाता है, और पाइलोरिक के बाद जो एक और भाग होता है वो कार्डिक कहलाता है। ये वाला भाग होता है वो कार्डिक कहलाता है। तो कार्डिक, फुंडिक और पाइलोरिक ये तीन प्रकार के हिस्से इसमें होते हैं। तो देखते हैं इसमें आमाशय के अग्र व पश्च भाग क्या कहलाते हैं? जो शुरुआती भाग होता है वो कार्डिक होता है और अंतिम भाग होता है वो पाइलोरिक होता है। मध्य का भाग जो होता है वो फुंडिक होता है। कार्डिक व पाइलोरिक के बीच का भाग क्या कहलाएगा? फुंडिक होता है। बात करते हैं आमाशय या जठर ग्रंथि। आमाशय या जठर ग्रंथि यानी गैस्ट्रिक ग्लैंड का निर्माण किससे होगा? तो आमाशय होती है या जठर ग्रंथि होती है उसका निर्माण कहां से होता है? तो आपने पढ़ी होगी स्तंभाकार क्यूबोइडिकल एपिथेलियम आपने पढ़ी थी। कैसी पढ़ी थी? आमाशय की स्तंभाकार एपिथेलियम की कोशिकाएं पढ़ी थी और उसी से किसका निर्माण होता है? जठर ग्रंथियों का निर्माण होता है। आमाशय की जठर ग्रंथियों का निर्माण किससे होता है माय फ्रेंड? एपिथेलियम स्तंभाकार जो होती हैं कोशिकाएं या एपिथेलियम टिश्यूज जो होते हैं, एपिथेलियम ऊतक जो होते हैं उनके द्वारा निर्माण होता है। बात करते हैं जठर ग्रंथि से किस रस का उत्पादन होता है। जठर ग्रंथि किस टाइप के जूस का सेक्रेशन करती है? तो हम देखते हैं कि जो जठर ग्रंथि होती है वो किस रस का करेगी, उसको कॉमनली बोलते हैं जठर रस। क्या बोलते हैं? जठर रस बोलते हैं। अब जठर रस जो होता है नवजातों के जठर रस में कौन सा एंजाइम प्रोटीन अपघटनीय होता है? तो दोस्तों देखें कि जो नवजात बच्चे होते हैं वो केवल दूध के ऊपर ही निर्भर होते हैं, वो अन्य भोजन नहीं लेते हैं। तो उनमें जो प्रोटीन होती है वो दूध में घुली हुई प्रोटीन ही होती है। उनके अंदर जो प्रोटीन होती है वो कैसी है? दूध के अंदर दूध में घुली प्रोटीन। दूध में घुली जो प्रोटीन होती है उसको क्या कहते हैं, पहले ये बता देंगे। दूध में घुली जो प्रोटीन होती है उसको हम क्या कहते हैं? कैसीन प्रोटीन कहते हैं। क्या कहते हैं? कैसीन प्रोटीन, कैसीन प्रोटीन कहते हैं। याद रखेंगे ये कौन सी प्रोटीन कहेंगे? कैसीन प्रोटीन कहेंगे। और माय फ्रेंड कैसीन प्रोटीन को जो डाइजेस्ट करने का कार्य करती है वो करती है रेनिन एंजाइम। कौन करती है? Rennin enzyme. Rennin enzyme casein protein का डाइजेशन करती है। देखते हैं नेक्स्ट स्लाइड को। नेक्स्ट स्लाइड कहती है कि जठर ग्रंथि की कोशिकाएं कितने प्रकार की होती हैं। जो जठर ग्रंथि की कोशिकाएं होती हैं वो तीन प्रकार की होती हैं। पहली आती है इसमें श्लेष्मा कोशिकाएं। कौन सी? श्लेष्मा कोशिकाएं। दूसरी आती है इसमें भित्तीय या अमलजन कोशिकाएं, भित्तीय या अमलजन कोशिकाएं। और तीसरी आती है मुख्य या जाइमोजीन कोशिकाएं, मुख्य या जाइमोजीन कोशिकाएं। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, ये याद रखें, मुख्य या जाइमोजीन कोशिकाएं। देखते हैं अब इसमें क्या कौन क्या कर रहा है। तो जो श्लेष्मा होती है उसमें एक श्लेष्मीय जो द्रव्य होता है उसका निर्माण होता है। दूसरी आती है भित्तीय या अमलजन कोशिकाएं, यहां से HCl का सेक्रेशन होता है। किसका सेक्रेशन होता है? HCl का सेक्रेशन होता है। HCl के सेक्रेशन के बाद हम देखते हैं जो जाइमोजिन कोशिकाएं वो क्या करती है। जाइमोजिन जो होती है शेष जठरस के पाचक जो एंजाइम होते हैं उनका निर्माण करती हैं। देखते हैं अमलजन यानी कि हाइड्रोक्लोरिक एसिड जो होता है वो जठर ग्रंथि यानी आमाशय के अंदर के माध्यम को अम्लीय माध्यम बना देता है। और ये आमाशय के अंदर जो अम्लीय माध्यम होता है तीन प्रकार के कार्य करता है। कीटाणुओं का भक्षण करता है, कीटाणुओं का क्या करता है? भक्षण करता है। भोजन को अम्लीय माध्यम देता है, भोजन का अम्लीय माध्यम तैयार करना। और तीसरा काम होता है इसको, जो प्रोटीन पेप्टीन एंजाइम होता है, पेप्सिन एंजाइम होता है सॉरी, उसको क्या करता है? एक्टिवेट करता है, उसको सक्रिय करता है। जो पेप्सिन होती है उसको क्या करता है? सक्रिय करने का काम करता है। क्या करता है? पेप्सिन को सक्रिय करने का काम करता है। तो देखते हैं आगे, श्लेष्मा क्या करती है? श्लेष्मा जो द्रव्य होता है, श्लेष्मा जो द्रव्य होता है एक प्रकार का चिपचिपा द्रव्य होता है, और जो आमाशय की जो आंतरिक भित्ति होती है, आंतरिक दीवारें होती हैं, उसको अम्ल के प्रभाव से बचाती है। किसके प्रभाव से बचाती है? अम्ल के प्रभाव से बचाती है। देखते हैं आगे, जठरग्रस में जो उपस्थित रहता है, पहला क्या रहता है? हाइड्रोक्लोरिक अम्ल, श्लेष्मा होता है यानी म्यूकस के रूप में होता है, निष्क्रिय पेप्सिनोजन होता है, यानी कि जो जाइलोजेम जो ग्रंथियां थी उनसे आ रहा था ये। हाइड्रोक्लोरिक अम्ल जो होता है निष्क्रिय पेप्सिनोजन को किस एंजाइम में परिवर्तित कर देता है? तो हमने बताया था कि असक्रिय पेप्सिन होता है जिसको पेप्सिनोजन कहते हैं, और उसको किस में कन्वर्ट कर देगा? पेप्सिन में कर देगा। देखते हैं भैया नेक्स्ट, नेक्स्ट कह रहा है कि पेप्सिन एंजाइम प्रोटीन को किस में बदल देता है? तो पेप्सिन एंजाइम जो होता है प्रोटीन को पेप्टोन में तोड़ देता है। किस में तोड़ देता है? पेप्टोन में तोड़ देता है। पेप्सिन एंजाइम आमाशय के अंदर ही प्रोटीन को पेप्टोन में तोड़ने का कार्य करता है। यहाँ पे प्रोटीन को एब्जॉर्ब नहीं किया जाता, ये ध्यान रखने योग्य बात है। छोटी आंत का प्रारंभिक भाग क्या कहलाता है? उसके बाद जैसे ये हिस्सा कंप्लीट होता है उसके बाद स्टार्ट होती है छोटी आंत, और छोटी आंत का जो पहला हिस्सा होता है वो क्या कहलाता है? ग्रहणी कहलाता है, या जिसको कहते हैं डिओडेनम, पक्वाशय। पक्वाशय यानी डिओडेनम। इसका आकार अंग्रेजी अक्षर के यू लेटर की भांति होता है। कैसे होता है? अंग्रेजी अक्षर के यू लेटर की भांति होती है। जैसे आपने देखा होगा कि इस टाइप से होती है ये, ठीक है। यहां तक आपका आमाशय होता है, तो इस प्रकार की जो यहां से संरचना बनेगी वो कैसी होती है? अंग्रेजी अक्षर के यू यानी डिओडेनम होती है।
ग्रहणी हिस्से की लंबाई जो होती है वो मात्र 25 सेंटीमीटर होती है। कितनी लंबाई होती है? 25 सेंटीमीटर। शेष जो 30 सेंटीमीटर हिस्सा बच गया वो इलियम भाग कहलाएगा। शेष जो उसके बाद वाला हिस्सा है ना, वो आप कहोगे सर आगे भी तो होता है ये, भाई जो होता है आपका डिओडेनम वो मात्र 25 सेंटीमीटर तक होता है, आगे का 30 सेंटीमीटर इलियम वाला पार्ट होता है। नेक्स्ट क्या है, आहार नाल का सबसे लंबा भाग। अब नाम की ही छोटी आंत है भाई, ये ये नाम की ही छोटी आंत है, वैसे ये बड़ी आंत है, लंबाई में क्या है, ये बड़ी आंत है, ठीक है। जो हम छोटी आंत और बड़ी आंत निर्धारित करते हैं ना, ये इसकी चौड़ाई के आधार पे बताया गया है, क्योंकि छोटी आंत की चौड़ाई होती है वो छोटी होती है और बड़ी आंत की चौड़ाई क्या होती है, बड़ी होती है। लंबाई में तुलना करें तो छोटी आंत होती है वो लंबाई में बड़ी होती है। भोजन के पाचन में सहायता करती है, भोजन का पचे हुए जो भी पचा हुआ भोजन उसका क्या करेगी, अवशोषण करेगी, और भोजन की यानी पाचन की जो संपूर्ण प्रक्रिया होती है वो छोटी आंत के अंदर ही होती है। अब बात करते हैं छोटी आंत की लंबाई की और चौड़ाई की। छोटी आंत की लंबाई तो लगभग 6 मीटर होती है। कितनी होती है? 6 मीटर होती है। चौड़ाई की बात करें तो चौड़ाई होती है 2.5 सेंटीमीटर, यानी 2.5 सेंटीमीटर इसकी चौड़ाई होती है। और लंबाई की बात करें तो लंबाई जो होती है लगभग 6 मीटर के आसपास होती है। इसमें इंपॉर्टेंट ये बात है कि जो छोटी आंत जो होती है, ये जो भी मांसाहारी जीव होते हैं उनमें उनकी छोटी आंत की लंबाई कम होती है, जबकि जो जीव शाकाहारी होते हैं उनकी जो छोटी आंत की लंबाई होती है वो अधिक होती है, क्योंकि ये जो होती है वो कार्बोहाइड्रेट का अवशोषण करने का कार्य करती है। सो बात करते हैं क्षुद्रांत के तीन संरचनात्मक भागों की लंबाई का सही क्रम क्या है। तो तीन भाग कौन कौन से हैं? जो सबसे लंबा भाग होता है वो इलियम होता है, साढ़े तीन मीटर, शेषांत्र बोला जाता है इसको, मध्यांत्र होती है जेजुनम, जेजुनम की ढाई मीटर होती है, और ग्रहणी होती है डिओडेनम, उसकी लंबाई होती है मात्र 25 सेंटीमीटर। छोटी तथा बड़ी आंत को कौन सी नली जोड़ती है? तो सिक्कम एक जो नली होती है वो छोटी आंत को बड़ी आंत से जोड़ने का कार्य करती है। सिक्कम नली होती है वो छोटी आंत को बड़ी आंत से जोड़ने का कार्य करती है। बात करते हैं कौन सा वाल्व भोजन को छोटी आंत में वापस जाने से रोकता है। तो एक वाल्व होता है जिसको बोला जाता है इलियोसिकल वाल्व। क्या वाल्व होता है? Ileocecal valve. ये जो भी भोजन बड़ी आंत में आ गया है उसको वापस छोटी आंत में जाने से रोकता है। ये इलियम और कोलन के जोड़ पर स्थित होता है। मानव शरीर में पुच्छ यानी कि अपेंडिक्स जिसको बोला जाता है उसकी संरचना कहाँ पे होती है? तो जो अपेंडिक्स होती है, आपने कई बार सुना होगा अपेंडिक्स का ऑपरेशन हो रहा है सर, अपेंडिक्स बढ़ गई है इस बच्चे की, अपेंडिक्स अधिक हो गई है, उसको काट के ऑपरेशन कर दिया गया। तो अपेंडिक्स जो होती है वो बड़ी आंत का एक हिस्सा होती है। किसका हिस्सा होती है? बड़ी आंत का हिस्सा होती है। वैसे पाचन में किसी भी प्रकार का अहम रोल नहीं निभाती है, इसलिए इसको काट के अलग भी कर दिया जाता है। मनुष्य के आहारनाल में स्थित अपेंडिक्स के क्या कार्य हैं? ये कोई कार्य नहीं करती है, इसका मतलब ये कैसा अंग है? अवशेषी अंग है, अवशेषी अंग में आती है।
सो बात करते हैं पाचक ग्रंथियां कितने प्रकार की होती है। तो पाचक ग्रंथियां जो होती है वो दो प्रकार की होती है। एक तो होती है आंतरिक पाचक ग्रंथियां, एक होती है बाह्य पाचक ग्रंथियां। आंतरिक पा, पाचक ग्रंथियां जो होती हैं ये आहार नाल की दीवारों के अंदर ही उपस्थित होती हैं और इसमें समस्त श्लेष्मिक ग्रंथियां, आमाशय की दीवार और जठर ग्रंथियां एवं आंत की दीवार के ब्रूनर्स ग्रंथियां, ये जो भी आहार नाल के हिस्से के अंदर, यानी कि चाहे आपका आमाशय हो चाहे आपकी छोटी आंत हो, अगर उनके अस्तर में कोई ग्रंथि स्थित है तो वो क्या है, आंतरिक है। लेकिन जैसे बाहर की हम बात करते हैं, आहार नाल के बाहर से कोई एंजाइम आ रहा है, आहार नाल के अतिरिक्त शरीर के अन्य भागों में पाई जाने वाली पाचक ग्रंथियां, बाहर से जो एंजाइम आ रहा है जैसे कि लार है, ठीक है, लार ग्रंथियां हैं, और उसके बाद आती है यकृत ग्रंथि। यकृत भी अपना एंजाइम क्या करता है, सेक्रेट करता है, छोटे आंत में मिलाता है, लेकिन एक्चुअल में यकृत है तो बाहर ही, आहारनाल के बाहर ही स्थित है। उसके बाद आती है अग्नाशय ग्रंथि यानी पैनक्रियाज। पैनक्रियाज ग्लैंड वो भी छोटी आंत के बाहर ही होता है, लेकिन अपने digestive जूस तो इसमें क्या करता है, इंक्लूड करता है, मिलाता है। बात करते हैं मनुष्य में कितनी जोड़ी लार ग्रंथियां पाई जाती है। तो मनुष्य में जो होती है वो तीन जोड़ी लार ग्रंथियां होती है। पहली जो जोड़ी होती है वो जीवा के दोनों ओर, दोनों ओर जिसे सबलिंगुअल ग्लैंड के नाम से जाने हैं। जैसे कि हमारी जो जीवा होती है, टंग होती है, तो उसके दोनों साइड में, दोनों साइड में जो ग्लैंड होती है वो क्या होती है, सबलिंगुअल ग्लैंड होती है। उसके बाद जो हमारे जबड़े होते हैं निचले वाले, उस निचले वाले जबड़े के भी मध्य में मैक्सिला अस्थि के दोनों ओर जो ग्लैंड रहती है उसको बोलते हैं सब मैक्सिलरी ग्लैंड, और ये सब मैक्सिलरी ग्लैंड भी दो होती है, ठीक है। उसके बाद करते हैं तीसरी जोड़ी जो रहेगी वो दोनों कानों के नीचे पैराटोइड ग्लैंड के नाम से जाना जाता है। ये दोनों कान जो हैं हमारे, उनके पैराटोइड ग्लैंड के नाम से जाने जाते हैं। तो कुल कितनी हो गई, तीन जोड़ी, यानी कि टोटल छह ग्लैंड हो गए जो लार सेक्रेट करते हैं। तभी तो खाना देखते ही अच्छी अच्छी चीजें देखते हैं मुंह में पानी आ जाता है ना, छह काम कर रहे हैं इसलिए जल्दी पानी आता है। लार किसके पाचन में सहयोग करती है? लार जो होती है वो स्टार्च जो होता है हमारे भोजन का हिस्सा होता है स्टार्च, उसका पाचन मुंह में शुरू हो जाता है और लार उसमें अहम रोल निभाती है। लार की प्रकृति कैसे होती है? लार की प्रकृति दोस्तों कैसी होती है? अम्लीय प्रकृति होती है, जिसका पीएच होता है छह पॉइंट आठ, और हमारे मुंह में पीएच अगर कम होता है तो मुंह में कीड़े लगना शुरू हो जाते हैं, दांत खराब होना शुरू कर देते हैं, ध्यान रखें। लार में कितने प्रतिशत जल व एंजाइम होता है? तो लार में लगभग निन्यानवे प्रतिशत जो होता है वो जल होता है और एक प्रतिशत दोस्तों क्या होते हैं, एंजाइम होते हैं। निन्यानवे प्रतिशत हिस्सा होता है वो लार में जल का होता है, जो भोजन को लसलसा बनाने का काम करता है, जिससे भोजन क्या कर सके, अच्छे से निगला जा सके, गिटका जा सके। और एक प्रतिशत एंजाइम होते हैं जो स्टार्च के जैसे जो भोज्य पदार्थ हैं उनका क्या कर, किया जा सके, पाचन किया जा सके।
नेक्स्ट आता है इसमें मनुष्य के मुख गुहा में प्रतिदिन कितने लीटर लार का स्राव होता है? तो मनुष्य का जो मुख गुहा है उसमें वेरी वेरी इंपॉर्टेंट लगभग एक से डेढ़ लीटर, एक से एक पॉइंट पांच लीटर लार का स्राव होता है मुख गुहा से, और ये प्रतिदिन का है। लार में कितने प्रकार के एंजाइम पाए जाते हैं? तो लार में जो एंजाइम पाए जाते हैं वो होते हैं टाइलिन और लाइसोजाइम। कौन कौन से? टाइलिन और लाइसोजाइम। अब दोस्तों क्वेश्चन आता है आपसे कि लाइसोजाइम है वो क्या कार्य करता है और टाइलिन है वो क्या कार्य करता है। तो आप बिना किसी देरी के कमेंट बॉक्स में दोनों का आंसर फटाफट सेंड करेंगे। तब तक मैं अगले वीडियो की तैयारी करता हूं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।